लोकतंत्र का ऐतिहासिक क्षण, ऐतिहासिक निर्णय, ऐतिहासिक लीडरशिप, ऐतिहासिक भाषण। मोदी जी ने पहली बार देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू का जिक्र किया अपने भाषण में, और तो और इंदिरा गांधी तक का हवाला दिया और फिर अपील भी की तमाम सांसदों से कि जब मैं उनका नाम ले रहा हूं तब भी सांसद ताली क्यों नहीं बजा रहे। इतनी पृष्ठभूमि के बाद साफ है इस संसद के विशेष सत्र का एजेंडा बहुत बड़ा है। नमस्कार दोस्तों, इस ऐतिहासिक पल में मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। आप सबका ऐतिहासिक स्वागत है। भारत बनाम इंडिया की लड़ाई छेड़ने के बाद मोदी जी ने सदन का विशेष सत्र शुरू करने से पहले जो कहा वह बहुत खास है। दरअसल वही है एग्जीक्यूटिव समरी उनके एक घंटे से अधिक लंबे दिए गए भाषण की। उन्होंने बहुत साफ शब्दों में कहा, आप भी सुनिए।
अनेक प्रकार से महत्वपूर्ण ये सत्र है। मैं सभी आदरणीय सांसदों से आग्रह करता हूं कि छोटा सत्र है, ज्यादा से ज्यादा समय उनका मिले, उमंग और उत्साह के वातावरण में मिले। रोने धोने के लिए बहुत समय होता है, करते रहिए।
यानी ऐतिहासिक निर्णय लेने हैं, इसलिए रोने धोने का समय बहुत कम है, यह स्पष्ट कर दिया मोदी जी ने। अगले चार दिनों में रोना धोना नहीं, ऐतिहासिक निर्णय। ऐसा क्या बड़ा करने जा रहे हैं मोदी जी इन पाँच दिनों के विशेष सत्र में? और यह बात बहुत खास इसलिए हो जाती है कि उन्हें आखिर क्यों नेहरू जी की याद आ गई। पुरानी संसद से नए संसद के सफर में मोदी जी ने जो लंबा भाषण दिया उसमें पहली बार, जी हां, पहली बार पॉजिटिव ढंग से उन तमाम नेताओं को याद किया गया जो अभी तक खुद उनके, उनके तमाम मंत्रिमंडल के नेताओं के और भाजपा सांसदों और देश भर में जो उनकी टीम है उसके निशाने पर रहते थे। पूरी टीम जिन नेताओं पर गोलियाँ बरसाती थी, मेहरबानी बरसाती थी, इस लिस्ट में हम सब जानते हैं पहला नंबर देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू का रहा है। देश की हर समस्या, कोई भी समस्या हो, अभी मणिपुर जलना शुरू हुआ तब भी दोष नेहरू जी के नाम पर मढ़ा गया। सवाल यह है कि आखिर ऐसी क्या मजबूरी आई या ऐसा क्या दांव चल रहे हैं मोदी जी कि वे संसद के भीतर, इस संसद के आखिरी दिन नेहरू का ज़िक्र प्रेम से कर रहे हैं।
ये वो सदन है जहाँ पंडित जी को इसलिए भी याद किया, अनेक बातों के लिए याद करेगा, लेकिन हम जरूर याद करेंगे। इसी सदन में पंडित नेहरू का at the stroke of midnight की गूंज हम सबको प्रेरित करती रहेगी। आज का दिवस सिर्फ और सिर्फ इस सदन के सभी साढ़े सात हजार जनप्रतिनिधि रह चुके हैं, उनके गौरवगान का पल है। इन दीवारों से हमने जो प्रेरणा पाई है, जो नया विश्वास पाया है, उसको लेकर जाने का है। बहुत सी बातें ऐसी थी जो सदन में हर किसी की ताली की हकदार थी, लेकिन शायद राजनीति उसमें भी आड़े आ रही। नेहरू जी के योगदान का गौरव गान अगर इस सदन में होता है, कौन सदस्य होगा जिसको ताली बजाने का मन न कर जाए। लेकिन उसके बावजूद भी, उसके बावजूद भी, उसके बावजूद भी देश के लोकतंत्र के लिए बहुत जरूरी है हम सबने अपने यहां सोच लेना।
अब देखिए ना, जो आप सुन रहे हैं, जो हम सुन रहे हैं, जो पूरी दुनिया सुन रही है, इसे सुनते हुए जो खटक रहा है वह बहुत स्वाभाविक सा है, क्योंकि यहीं से सिलसिला जुड़ता है ऐतिहासिक निर्णयों का, जिसका ज़िक्र सुनिए मोदी जी अपने भाषण के अंत में मुस्कुराते हुए कहकर निकल गए सदन के बाहर।
इस पार्श्वभूमि में संसद का ये सत्र, ये सही है कि सत्र छोटा है, लेकिन समय के हिसाब से ये बहुत बड़ा है। ऐतिहासिक निर्णयों का एक सत्र है।
मोदी जी के इस ऐतिहासिक भाषण और ऐतिहासिक निर्णयों के पूरे के पूरे डिस्कशन पर लंबी बहस हो सकती है, लेकिन यहाँ पर ध्यान देने की बात यह है कि जब वे कश्मीर से 370 हटाने की बात कह रहे हैं और बता रहे हैं इसे अपनी उपलब्धि, तब वे भूल जा रहे हैं कि पिछले 5-6 दिनों से इसी कश्मीर में एनकाउंटर चल रहा है। उसी कश्मीर में जिसके बारे में खुद वे और उनके गृह मंत्री अमित शाह लगातार दावा करते रहे कि 370 हटाने के बाद स्थितियाँ नॉर्मल हैं। यह एक बड़ा सवाल है।
मदर ऑफ डेमोक्रेसी, लोकतंत्र की मां, निश्चित तौर पर मोदी जी ने बार-बार इसका उल्लेख किया है। लेकिन इस मदर ऑफ डेमोक्रेसी में आखिर विपक्ष को पहले से वे क्यों नहीं बता सकते थे कि आखिर उन्हें क्या सूझा, आखिर क्यों यह स्पेशल सत्र बुलाया जा रहा है। मदर ऑफ डेमोक्रेसी की बात है, लेकिन अब देखिए इसी मदर ऑफ डेमोक्रेसी में एक राज्य का मुख्यमंत्री मोदी जी की डिग्री के बारे में, जी हां, उनकी डिग्री के बारे में बात करना चाहता है, जानकारी हासिल करना चाहता है, लेकिन यह मामला डिफेमेशन का हो जाता है, मानहानि का हो जाता है। क्यों? यहां तो वह उस बात की जिक्र नहीं कर रहा कि आप कौन से रेलवे स्टेशन पर चाय बेचते थे। वह सिर्फ जानना चाह रहा है कि यह जो डिग्री हासिल हुई है क्यों। यहां आप समझ ही गए होंगे मैं जिक्र कर रही हूं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का। उनके खिलाफ सम्मन आया है जिसे उन्होंने चैलेंज किया है गुजरात हाई कोर्ट में। वे जानना चाहते थे, उन्होंने भाषण में भी जिक्र किया था कि मोदी जी की डिग्री पब्लिक डोमेन में क्यों नहीं है। अपने भाषण में शुरुआत में उन्होंने सही ही कहा कि चंद्रयान 3, ये जो पूरा मिशन है, इसकी जो सफलता है, इसकी सफलता से सारा का सारा देश गौरवान्वित महसूस कर रहा है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी हमारी पूछ बढ़ी है। लेकिन देखिए, मदर ऑफ डेमोक्रेसी में यह खबर जो बीबीसी की रिपोर्ट है कि इसरो के लिए लॉन्च पैड बनाने वाले एससीसी यानी हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड के लोग इडली बेच रहे हैं, चाय बेच रहे हैं। 18 महीने से, जी हां, 18 महीने से उन्हें सैलरी नहीं मिली है। यह अमृतकाल क्यों है? सबसे बड़ा सवाल। हालांकि हो सकता है कि मोदी जी और उनकी पूरी टीम को ये जरा जरा से सवाल रोने धोने वाले सवाल लग रहे हों, लेकिन सवाल तो सवाल है मोदी जी, आते ही रहेंगे। चलिए, आप सबके लिए, तमाम भक्तगणों के लिए हो सकता है यह छोटी-छोटी बातें हों, लेकिन अगर हम बात करें चूहों की, बस रुकिए, यहां हम गणेश चतुर्थी का जिक्र नहीं कर रहे, उस उत्सव का जिक्र नहीं कर रहे, ना ही गणेश जी की सवारी के संदर्भ में चूहे का जिक्र कर रहे हैं। हम आपको बस ये बताना चाह रहे हैं कि इस लोकतंत्र में चूहों के लिए भी यह ऐतिहासिक पल है। जी हां, चूहों का यह ऐतिहासिक पल देखते हुए मुझे ओम शांति ओम का जो एक हिट डायलॉग है वह याद आ जाता है। एक चुटकी सिंदूर की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू। उसी तर्ज पर मैं आपसे पूछती हूं और आप चाहें तो रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी से भी पूछिए, एक चुटकी नहीं नहीं, एक चूहे की कीमत तुम क्या जानो अश्विनी वैष्णव जी, हमारे रेल मंत्री जी, और इसका खुलासा उत्तर रेलवे के लखनऊ डिवीजन में सामने आता है। वहां पर वहां पर जो आरटीआई से जानकारी मिली है वह बता रही है कि एक चूहे की कीमत एक हजार, दो हजार नहीं नहीं, इकतालीस हजार, फोर्टी वन थाउजेंड है। चौंक गए ना आप? यह जानकारी मेरी अपनी नहीं, यह जानकारी आरटीआई यानी सूचना के अधिकार से हासिल हुई है, जिसमें यह जानकारी पता चली है कि 2020 से लेकर 2022 के बीच चूहों को पकड़ने के लिए सिर्फ इस डिवीजन में 69.5 लाख रुपए खर्च किए गए। और देखिए, इतने पैसे खर्च करके पकड़े गए कितने चूहे? 168, यानी प्रति चूहे को पकड़ने की कीमत इकतालीस हजार रुपए है। यह सूचना के अधिकार के जरिए जो आरटीआई एक्टिविस्ट हैं चंद्रशेखर गौर, उन्होंने यह जानकारी हासिल की और फिर जब यह जानकारी पब्लिक डोमेन में आई उसके बाद कांग्रेस ने भी इसे एक बड़ा मुद्दा बनाया। निश्चित तौर पर यह लोकतंत्र का ऐतिहासिक पल है, क्योंकि इस लोकतंत्र की जो शुरुआत यहां पर दिखाई दे रही है, सदन में ये जो विशेष सत्र चल रहा है, इसमें सबसे बड़ा सवाल 2014 से लेकर 2023 के बीच मोदी जी बार-बार दोहराते हैं, न खाऊंगा न खाने दूंगा, यानी भ्रष्टाचार मुक्त भारत की पूरी की पूरी सवारी करते हुए मोदी जी ने लोकतंत्र में अपनी यह यात्रा यहां तक पहुंचाई है। इसकी पोल बस ये उछलते हुए चूहे खोल रहे हैं और सवाल पूछ रहे हैं कि जो ऐतिहासिक पल है, जहां चालीस हजार, इकतालीस हजार हमारे और आपके ये सरकारें खर्च कर रही हैं, उसमें किस पैमाने पे लूट चल रही है, इस पर सवाल कौन उठाएगा। लोकतंत्र, लोकतंत्र और लोकतंत्र, लोकतंत्र का ऐतिहासिक पल, इसकी चर्चा सुनते हुए मुझे मशहूर कवि पत्रकार रघुवीर सहाय की यह कविता याद आती है। इसकी कुछ पंक्तियां आप भी सुनिए। निर्धन जनता का शोषण है कहकर आप हंसे, लोकतंत्र का अंतिम क्षण है कहकर आप हंसे, सबके सब हैं भ्रष्टाचारी कहकर आप हंसे, चारों ओर बड़ी लाचारी कहकर आप हंसे, कितने आप सुरक्षित होंगे मैं सोचने लगा, सहसा मुझको अकेला पाकर फिर से आप हंसे। दोस्तों, लोकतंत्र का यह ऐतिहासिक क्षण बहुत कुछ बता रहा है और यह तस्वीर किसानों की, किसानों के महापंचायत की जो लखनऊ में हो रही है, जिसमें वे मांग कर रहे हैं एमएसपी की, सरकार को याद दिला रहे हैं अपने किए हुए वादों की, यह भी बता रहा है कि लोकतंत्र का यह क्षण अपनी मांग को तेज करने का भी है। शुक्रिया।